हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel I S Ansari में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं UP scholarship 2019 के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर, जैसे कि आप अपना जो आवेदन फॉर्म है UP scholarship का, उसे कब तक अपने कॉलेज में सबमिट कर सकते हैं। यदि आपके फॉर्म में कोई मिस्टेक हो गई है तो आप अपने फॉर्म को कब करेक्शन कर सकते हैं, कब अपने फॉर्म में संशोधन कर सकते हैं। इसके साथ ही क्या UP scholarship की जो डेट है वो कब तक आगे बढ़ पाएगी, इन सभी बातों के बारे में जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। यहाँ पर आपको एकदम सही सटीक तथा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि आप किस डेट तक अपने फॉर्म को कॉलेज में सबमिट कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता ही होगा, लाखों स्टूडेंट अभी भी अपने फॉर्म को कंप्लीट नहीं कर पाए हैं और जिन स्टूडेंट ने अपने फॉर्म को कंप्लीट कर लिया है और प्रिंट निकाल चुके हैं, वो सभी स्टूडेंट 17 अक्टूबर तक अपने फॉर्म के प्रिंट को कॉलेज में अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ सबमिट कर सकते हैं। 17 अक्टूबर LAST DATE रखी गई है अपने फॉर्म को कॉलेज में जमा करने के लिए। इसके साथ ही यहाँ पर हम बात कर लेते हैं उन स्टूडेंट के बारे में जिनके फॉर्म में कहीं ना कहीं धोखे से मिस्टेक हो गई है, कोई गलती हो गई है, तो वो किस टाइप से अपने फॉर्म में करेक्शन कर पाएंगे। तो सबसे पहले तो एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, आपके फॉर्म में जो मिस्टेक हुई है, ठीक है, उस मिस्टेक वाले फॉर्म को ही, ठीक है, उस प्रिंट को ही आपको कॉलेज में सबमिट करना है और उस गलत फॉर्म को ही आपको कॉलेज से फॉरवर्ड कराना है। फॉरवर्ड होने के बाद ही यहाँ पर 20 से 30 नवंबर के बीच आपको मौका मिलेगा अपने फॉर्म में करेक्शन करने का। एक चीज़ का और आपको ध्यान रखना है, यदि आप अपने फॉर्म को कॉलेज में सबमिट नहीं करते हैं, कॉलेज में जमा नहीं करते हैं और कॉलेज से आपका जो फॉर्म है वो फॉरवर्ड नहीं किया जाता है समाज कल्याण अधिकारी के लिए, तो आपको आपके फॉर्म में संशोधन करने का कोई मौका नहीं मिलेगा। इस चीज़ का आपको ख़ास ध्यान रखना है। चलिए उसके बाद यहाँ पर हम बात कर लेते हैं फॉर्म भरने की डेट आगे बढ़ने के संबंध में। तो लगातार कोशिश की जा रही है, सभी छात्र संगठनों के द्वारा लगातार प्रयास किया जा रहा है कि जल्द से जल्द आपके लिए UP scholarship के आवेदन करने की जो डेट है उससे आगे बढ़ाया जाए, ताकि सभी छात्रों को scholarship का पूरा लाभ मिल सके। क्योंकि लाखों स्टूडेंट अभी भी सभी कोर्सेज़ के रह गए हैं, चाहे वो किसी भी कोर्स से बिलोंग करते हों, जैसे कि D L Ed, B T C, इसके साथ साथ बी एड, I T I के भी कुछ छात्र रह गए हैं। और इसके साथ साथ यहाँ पर जो फार्मेसी कोर्सेज़ हैं या फिर अदर कोर्सेज़ हैं, B A, B S C, B com या फिर M S C, M com वगैरह, एल एल बी वगैरह, इस टाइप से सभी कोर्सेज़ के कहीं ना कहीं स्टूडेंट अभी फॉर्म भरने से वंचित रह गए हैं। तो ऐसे सभी स्टूडेंट के लिए मौका ज़रूर मिलना चाहिए और हम उम्मीद करते हैं कि समाज कल्याण विभाग लखनऊ की तरफ से सभी छात्रों के हित को ध्यान में रखते हुए आवेदन की जो तिथि है उसे विस्तार किया जाएगा और आप हमारे साथ बने रहेगा। जैसे ही आपके लिए LAST DATE आगे बढ़ाई जाती है आपको वीडियो के माध्यम से मैं अवगत करा दूंगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि यहाँ से जो भी जानकारी मिले वो आपको लगातार तुरंत पहुँच सके। और दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching this video.